हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज आपके लिए स्टैटिक जीके के 50 प्रश्न लेकर आए हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। और ये स्टैटिक जीके के हम 150 प्लस क्वेश्चन करेंगे, तो उसका ये पहला वीडियो है और इन 150 प्लस प्रश्नों को हम तीन वीडियो में कवर करेंगे। तो पहला वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, किसको भारतीय प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम का जनक कहा जाता है? इनमें से किसको प्रक्षेपास्त्र का जनक कहा जाता है? तो जो विकल्प जो दे रखे हैं इनमें कोई भी नहीं है, इसमें कोई भी सही नहीं है, तो डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। एपीजे अब्दुल कलाम, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो हैं उनके लिए मिसाइल का जनक कहा जाए, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया उन्हें कहा जाता है। डी विकल्प सही हो जाएगा। विश्व की सबसे पुरानी संसद किसे कहा, किस देश में है? तो विश्व की सबसे पुरानी संसद जो है ये ब्रिटेन में है, ये विकल्प सही हो जाएगा। पर्यटकों के लिए आकर्षण केंद्र कबन पार्क, कबन पार्क किस शहर में स्थित है? तो ये कर्नाटक के बंगलुरु में स्थित है। बी विकल्प सही हो जाएगा। तिरुवल्लूर को समर्पित बल्लूर कोट्टम कहाँ स्थित है? बल्लूर कोट्टम जो है ये कहाँ स्थित है? ये तंजावुर में स्थित है, तंजावुर में। सी विकल्प सही हो जाएगा। ओणम पर्व मनाया जाता है, ओणम पर्व जो है ये कहाँ मनाया जाता है? ये केरल में मनाया जाता है। सी विकल्प सही हो जाएगा। कौन नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहलाती हैं? नाइटिंगेल ऑफ इंडिया हम सरोजिनी नायडू को कहते हैं। जो सरोजिनी नायडू हैं उन्हें हम नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहते हैं। अगला, विवेकानंद शैल स्मारक में स्थित है। विवेकानंद शैल स्मारक किस जगह पर स्थित है? तो ये कन्याकुमारी में स्थित है। बी विकल्प सही हो जाएगा। श्रीहरिकोटा रॉकेट प्रमोचन स्थल यानी रॉकेट लॉन्चिंग जहाँ से होती है ये किस राज्य में स्थित है? तो ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। निम्नलिखित में से किस स्थान पर गर्मी के दिनों में दीपावली मनाई जाती है? ये कौन सा देश है? तो ये इटली है। यहाँ गर्मी के दिनों में दीपावली का पर्व मनाया जाता है। भारत में आखिरी बार ओलंपिक हॉकी स्वर्ण पदक कब जीता था? ओलंपिक हॉकी पदक भारत ने कब जीता था? 1980 में। डी विकल्प सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो ये है म्यांमार, सॉरी म्यांमार, हाँ ए विकल्प सही हो जाएगा। म्यांमार है जो सार्क का सदस्य नहीं है।
इसमें सात सदस्य हैं, मालदीव और भूटान श्रीलंका के अलावा पाकिस्तान भी है इसमें, नेपाल भी है, तो म्यांमार इसमें नहीं है। रेखा गणित का पिता यानी रेखा गणित का जनक किसे कहा जाता है? तो यूक्लिड को कहा जाता है। ए विकल्प सही हो जाएगा। विवेकानंद के गुरु जो थे रामकृष्ण परमहंस जी थे, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। रामानंद कबीर के गुरु थे। नंदलाल बोस का संबंध किस क्षेत्र से है? नंदलाल बोस का संबंध जो है वो सुगम संगीत से है, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। पंद्रह जापान की मुद्रा, जापान की मुद्रा इसमें एन है। लीरा जो है इटली की मुद्रा, दीनार जो अरब कंट्री है उनकी है, तो इस तरह से इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। सोलहवां है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन थे? हम जानते हैं कि लीप वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं और जो चार से डिवाइड होता है, तो इसमें चार से डिवाइड कौन सा हो रहा है? दो हज़ार, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। चार मीनार कहाँ स्थित है? चार मीनार कहाँ स्थित है? चार मीनार जो है हैदराबाद में स्थित है। अगला है विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? तो अठारहवें का हो जाएगा हमारा जेनेवा में, स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। राष्ट्रीय ध्वज में अंकित अशोक चक्र यानी तीलियां स्पोक्स की संख्या कितनी है? ट्वेंटी फोर है। डी विकल्प सही हो जाएगा। यूनिसेफ का मुख्यालय, यूनिसेफ जो है इसका मुख्यालय जो न्यूयॉर्क में है, अमेरिका के शहर में। संत कबीर किसके शिष्य थे? संत कबीर रामानंद के शिष्य थे। बी विकल्प सही हो जाएगा। मठ मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित हैं? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, ये विकल्प सही हो जाएगा। केंद्रीय योजना दुनिया के बीच न्यूक्लियर प्लांट के सिलसिले में जमीन हासिल करने के लिए एटॉमिक एनर्जी एक्ट में संशोधन की जगह वाक्य कौन सा है? तो ये कदनकुलम है। अगला है, वह कौन सा देश है जिसने संयुक्त तौर पर विश्व क्रिकेट की मेजबानी की और विश्व कप भी जीत लिया? तो ये इनमें से चारों में से बताना है, तो इसमें श्रीलंका ऐसा देश है। पहला भारत रत्न प्राप्तकर्ता कौन थे? पहला भारत रत्न प्राप्तकर्ता जो थे तीन लोगों को दिया गया था उन्नीस सौ चौवन में। कौन कौन थे? सी राजगोपालाचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और चंद्रशेखर वेंकट रमन जो थे, सी वी रमन। तो इसमें डी विकल्प सही हो जाएगा। नागकरक, नागकरम का अहम नृत्य, नागकरम किसका अहम नृत्य है? किसका अहम नृत्य है? तो ये खासियों का है, जनजाति होती है, तो ये हो जाएगा विकल्प। नाट्य शास्त्र जो हिंदुस्तानी क्लासिकल नृत्य का अहम जरिया है, किसने लिखा? तो इसको लिखा था भरत मुनि ने। ये विकल्प सही हो जाएगा। अगला, कंप्यूटर प्रोग्राम में गलती को करार दिया जाता है, क्या बग होता है? बग। ये ये विकल्प सही हो जाएगा। Indian Institute of Science, Indian Institute of Science जो है ये कहाँ स्थित है? तो ये हमारा बेंगलोर में स्थित है। डी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है Imagining India ideas for the new century किताब के लेखक कौन है? तो ये नंदन नीलकेणी की पुस्तक है, ये सी विकल्प सही हो जाएगा। राजस्थान में सबसे अधिक पाए जाने किसकी संभावना है? तो इसमें ऊँट भी पाया जाता है, बालू भी पाई जाती है, तो ये और सी दोनों हो सकते हैं, ए और सी, इसके ए और सी दोनों सही हैं। अगला है नर्मदा बचाओ अभियान सबसे पहले किसने शुरू किया था? नर्मदा बचाओ अभियान जो है ये किसने शुरू किया था? बत्तीस का हो जाएगा मेधा पाटेकर का नाम बहुत फेमस है इसके मामले में। लोकनायक की उपाधि जयप्रकाश नारायण जो थे उन्हें दी गई। निम्नलिखित में से कौन सा एकल फल राष्ट्र एक फल राष्ट्रीय फल है? हमारा मैंगो जो आम है वो राष्ट्रीय फल है। विश्व में कौन सी भाषा अधिकतम लोगों द्वारा बोली जाती है? तो विश्व में सबसे अधिक इनमें से जो है चीनी भाषा बोली जाती है। तुलसीदास किसके लेखक थे? तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पहले नेफा के रूप में जाना जाता था? तो नेफा जो है अरुणाचल प्रदेश का पूर्व नाम है। हैवी व्हीकल फैक्ट्री कहाँ स्थित है? हैवी व्हीकल फैक्ट्री जो है ये कहाँ स्थित है? तो चार विकल्प दे रखे हैं, इनमें से रेवाड़ी में स्थित है। डी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है इंग्लैंड में न्यू कैसल है। न्यू कैसल क्या है? इंग्लैंड में इनमें से कोई नहीं है। डी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है सागा दावा किस धर्म का पर्व है? सागा दावा जो है ये बौद्ध धर्म का पर्व है, ये विकल्प सही हो जाएगा। सबसे अधिक पारसी कहाँ रहते हैं? सबसे अधिक पारसी जो रहते हैं हमारे इराक में। बी विकल्प सही हो जाएगा। रेल की पटरियों के नीचे चौड़े लकड़ी के पट्टे यानी स्लीपर्स लगाए जाते हैं। किस लिए लगाए जाते हैं? तो गाड़ी के प्रेशर को कम करने के लिए, क्योंकि क्षेत्रफल जितना ज़्यादा होता है उतना ही प्रेशर कम होता है, क्योंकि प्रेशर जो होता है वो एफ बटे ए होता है, यानी एरिया जितना कम होगा उतना ही दबाव ज़्यादा होगा और एरिया ज़्यादा होगा तो दबाव कम होगा। तो इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। संसार में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो संसार में सबसे ऊंचा बांध अगर पूछा जाए तो ये हो जाएगा रोगबस्की ताजिकिस्तान में। बी विकल्प सही हो जाएगा। लाइफ ऑफ पाई ये पुस्तक किसने लिखी है? तो लाइफ ऑफ पाई के लेखक हैं एन मार्टेल। बी विकल्प सही हो जाएगा। ममता बनर्जी से पहले पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री कौन थे? बुद्धदेव भट्टाचार्य इसके मुख्यमंत्री थे।
Maya frozen turbulence in Kashmir, my sorry my frozen turbulence in Kashmir के लेखक कौन है? तो इसके जगन मोहन, जगमोहन राइटर हैं इसके। अगला, फिल्म से संबंधित किस व्यक्ति को भारत रत्न दिया गया था? इन चारों में से कौन से ऐसे थे? तो ये थे सत्यजीत रे, सी विकल्प सही हो जाएगा। इन्हें भारत रत्न भी दिया गया था और दादा साहब फाल्के भी मिला था। आगा खां कप किससे संबंधित है? तो आगा खां कप जो हमारा हॉकी से संबंधित है। अंजू बॉबी जॉर्ज ये किसकी खिलाड़ी हैं? तो अंजू बॉबी जॉर्ज जो हैं ये लंबी कूद की खिलाड़ी हैं, बी विकल्प सही हो जाएगा। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य, लिंगानुपात सबसे ज़्यादा जहां महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है, यह है केरल, तो ये हो जाएगा ए विकल्प।